जो पेड रूम से इंकम कितना होता है मंधली इंकम मंधली तो नहीं बोल सकते एक लाक, बेर लाक, दो लाक, उत्रा मज्जा तो है गाइज मैं ओफलेस और आगे मैं एक और वीडियो लेकर और आज कोई कस्टम का वीडियो नहीं है आज एक Q&A वीडियो है जो है LVL Iconic का तो मैंने कुछ दिन पहले कॉमिनेटी पे एक पोस्ट डाला था कि कुछ भी पूछा Iconic को लेकर तो उस पोस्ट में तुम लोगों ने जो कुस्टिन पूछा जो इसी का एंसर देगा Iconic तो ठीक है तो Iconic को गुरूप में बुलाते हैं और Q&A ने शुरू करते हैं तो आगया आप सबका फेवरेट आइकॉनिक तो ठीक है तो सबने जो सबसे पहला जो सवाल पूछा है ओए आइकॉनिक का असली नाम क्या है तो Iconic ब्रो आपका असली नाम क्या है बोल दो एक बार और नाम क्या है आइकॉनिक है या कोई दूसरा भी तुमारा असली नाम मैं लिख के दरा ठीक ना ओके क्या है अच्छा और तुम्हारा एज कीतना है मेरा एज है 16 तुम्हारा घर कहां पर है तेरा घर आसाम में तो दूसरा जो सवाल होए तुम कौन से डिवास पर गेम खेलते हो मैं खेलता हो आरोजी फाइप पर जंदिकी हो तो ऐसी हो सिर्थिवे की मुबाल है तुम्हारे पास एक सेकंडरी फोन है जिसके मैं पहले खेलता उसका नाम है रेड्मी नोट फॉट अच्छा और तीसरा जो सवाल होए आपका डिपाय कितना है डिपाय क्या होता है क्या मुला तो नहीं पता आपको नहीं पता है नहीं में मोबाल खरीदा गेम ओन किया और खेलो अच्छा हमको सिकार यह आए उसका मजला आइकोनिक का डिपिया और डिपाय दिपिया थी नाइन टीटू है सायथ है चार सो ग्यारा उत्ते शौदार हो जी है हाँ ओकि तो नेक्स्ट चवाल है कि आपका जो पेड रूम से इंकम कितना होता है मंधली इंकम मंधली तो नहीं बोल सकत सब्सक्राइब कर दोलाइब उत्रा बज्जा हो जाता होगा पचास साथ हाजार एक महिने में सब्सक्राइब बहुत पड़ी ओके तो और एक लड़की ने एक स्पेशल कुश्चन दया तुमारे लिए मैं बोलो को सवाल एक दम उपड़ो तो उसने बोला क्या तुम गेमर गलगारगी को जानते हो आज आनता हूं और ओ तुम्हें कैसी लगती है पोटो देखा नहीं है अच्छा पोटो नहीं है अच्छा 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 पाराम ही हो बेटा और भी बहुत सब्सक्राइब कर देना और आप लोग आइकोनिक के चैनल पर जा उसको सपोर्ट करो वी बीच-पीच में वीडियो डालता है कस्टम का और उसका गेमप्ले आप देख रहे हो ना बैक्गरांड में जो चल रहा है एकडम नेक्स्ट लेवल गेमप्ले तो उसको भी थोड़ा सपोर्ट कर दो मैं चैनल का लिजो लिंक हो कॉमेंट सेक्शन में दे दूँगा आप लोग जाके सब्सक्राइब कर देना तो ठीक है आज के लिए बस इतना ही